रोड कंस्रक्शन का काम चल रहा होता है एक जिसी भी मशीन लगातार रोड कंस्रक्ट करने के काम में लगी होती है लेकिन उससे पहले उसे खुदाई करनी होती हो खुदाई में लगी होती है तब ही अचानक बहुत सारे बंदरों की फौज आ जाती है और जेसी भी मशीन को खेर लेती है अचानक जेसी भी मशीन भी खराब हो जाती है आखिर क्या था ऐसा कि वो बंदर रोकना चाहते थे जेसी भी मशीन को कैसे खराब हो गई जेसी भी मशीन अचानक काम करते हुए इस किस्से के पीछे की सचाई जानकर आप हैरान रह जाएंगे और जब जान लेंगे तो आपके दिल में करुणा जाग उठेगे आपके दिल में एक अलग ही भावा जाएगा तो इस वीडियो को आन तक जरूर देखें यू तो आप सभी जानते हैं कि हिंदु धर्म को सबसे पुराना और सबसे पूझनी माना जाता है हिंदु धर्म में दाय हो या वानर हर किसी को आराधि देव के साथ जोड़ कर पूझा जाता है जहागाय को गव माता माना जाता है वही बंदरों को हनुमान के वंच का माना जाता है और उनकी सेना से जोड़ा जाता है यानि की वानर सेना से भारत देश में तो आप सबने देखा ही होगा लेकिन आज इस घटना की हम बात कर रहे हैं वो कहीं और की नहीं बल कि हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान की सर्जमी पर घटी है जी हाँ इस घटना की घटने के बाद सबी पाकिस्तानियों ने भगवान हनुमान और उनकी वानर सेना का लोहा मान लिया है चलिए जानते हैं आखे रिए किस्सा क्या है दरसल हुआ ये कि कुछ दिन पहले एक रोड का काम चल रहा था ऐसे में पाकिस्तान के प्रशासन द्वारा रोड पर कारे के लिए JCW लगाई गई थी कुछ घंटों की मशक्कत करते हुए उन्होंने रोड का कारे तो किया लेकिन अचानक से वह JCW मशीन खराब हो गई उसके बाद दोबारा टेक्निकल एरर के चलते एक और JCW मशीन लगाई गई लेकिन अचानक आसपास के पेड़ों में बहुत हल चल देखने को मिली जब लोगों ने पेड़ों को गौर से देखा तो वहां कोई और नहीं बलकि हाजारों की संक्या में बंदर आ गये थे वानर आ गये थे जो लगादार पेड़ों को जंजोर रहे थे और उनमें से कुछ वानर व कुरा प्रशासनद міज दर गया वानर सौग की गिंति में बलकि हाजारों की संक्या में थे और उस जैस का रिक पर हम्ला कर रहे थे हैंAll अभा के गई मशीन रोट के पास थे थे खंडर के पास जा पहुंची और उसे तोड़ने का प्रयास करने लगी वो जैसे भी मशीन लगतार कार कर रही थी ऐसे में उन्हें जैसे ही खंडर को कुछ भी मीटर खोदा उसके दिवार गिराई बंदरों की आवाज और ज्यादा भयानक हो गए वास पास की दुकानों में उड़पात मचाने लगे ऐसे में सबी लोग परिशान होने लगे ऐसे में सिर्फ प्रशासन के अधिकारीली जमीन के अंदर खुदाई कर रही है, वहां कुछ बहुमूली चीज है, जिससे जिसी भी मशीन पूरी तरीके से टकरा रही है, और कुछ अलगी आवाज जा रही है, ऐसे माचानक सब ही वानर शांत हो गए, और कुछ वानर सीधे तोर पर पेड़ से उतर कर रोड पर आ गए, ऐसा प्रतीत हो रहा था, जैसे वो किसी का इंतजार कर रही है, कोई है जो उन्हें दर्शन देने के लिए आने वाला है, ऐसे माचानक से जिसी भी मशीन के चालक ने जिसी भी मशीन को बंद कर दिया, और उतर कर जमीन का जाईजा लेने लगा, लेकिन जब उसने देखा, क कि सब हैरान रह गए, तोकि उस जमीन के अंदर ऐसा कुछ देखने को मिला, जो कभी किसी ने नहीं देखा था, वहां मिली हजारों साल पुरानी पड़ी हुई हानुमान जी की प्रतिमा, जो की अत्यंत प्राचीन थी, साथ ही साथ, वह कांसे की बनी हुई थी, ऐसे में सब की जिग्यासा और बढ़ गए, सभी समझ गए कि ये वानर आखिर क्यों शोर मचा रहे थे, आखिर ये वानर जो थे, वो वानर सेन थी, आसपास के ग्रामेडों को बार बार ये तंग कर रहे थे, इसलिए ही तंग कर रहे थे, जब प्रशासन के अधिकारियों ने उस मूर् कुल्य मूर्तियों और कलाकरितियां सामने आए, विशे शक्कों का मानना है, इस खोच से मंदिर के निर्मान काल का पता लगाने में भी मदद मिलेगी, दरसल ये घटना कराची के पुराने सोलजर बाजार इलाके की है, जहां उन्हें श्रिपंच मुकी हनुमान के दर्शन करने का उसर मिला, हनुमान जी की मूर्ति के साथ आठ नो अलग-अलग मूर्तियां भी मिले जिसमें, जिसमें अलग-अलग मूर्तियां थी, जैसे की गणेश जी की मूर्ति, शेर वाली मूर्तियां और मिट्टी के बने बरतन भी थे, लेकिन जो घटना घटी याने के लग चीजों को नश्ट करें ऐसे में साफ दर्शाता है कि हनुमान जी आज भी अजर अमर हैं साथी साथ अपनी वानर सेना का खयाल भी रखते हैं जिसके चलते पाकिस्तान के रोड भोरे खुदाई के दौरान भी घट न घटी अगर आप भी सची हनुमान भगते हैं तो इस प्रिवाद